किसान साथियों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Indian farmer life में। साथियों, आज हम बात करेंगे खीरे की सफल खेती आप कैसे करें। साथियों, किस तरीके से आप अन्य किसानों की तुलना में अधिक मुनाफा ले सके। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं, आप परंपरागत खेती कर रहे हैं उससे ज़रा हटके आप अगेती खीरा किस तरीके से करें जो आप अपने लाभ को बढ़ा सकें। तो साथियों, हमारे वीडियो पे बने रहिए, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। साथियों, अक्सर क्या होता है कि हम लोग kheere ki kheti मार्च के लास्ट में या पंद्रह मार्च से स्टार्ट करते हैं। मार्च में लगाने के लिए हम लोग बीज का यूज करते हैं, जो कि एक मेड़ पे या एक नाली में बीज की बुआई करते हैं। साथियों, इससे क्या होता है कि हमारी फसल जो है वो अप्रैल लास्ट में निकलना प्रारंभ होती है, जो कि उस वक्त सभी किसानों की फसलें निकलना प्रारंभ हो जाती हैं, जिससे मार्केट में रेट अच्छा नहीं मिल पाता है। साथियों, चलिए हम बात करते हैं अगेती kheere ki kheti kaise kare। साथियों, उसके लिए हम लोग फरवरी के प्रथम वीक में नर्सरी खीरे की डालते हैं, जो कि हमारी नर्सरी ये लगभग पाँच से छः मार्च तक बनकर तैयार हो जाती है। साथियों, अगर नर्सरी की जानकारी आपको चाहिए, किस तरीके से नर्सरी डाली जाती है, किस तरीके से बीजों का जमाव किया जाता है, तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं और वीडियो की लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। चलिए साथियों, सबसे पहले आप नर्सरी तैयार कर लेते हैं और नर्सरी तैयार करने के बाद आप मार्च के प्रथम सप्ताह में पौधे की रोपाई कर देते हैं। साथियों, आप जिस तरीके से आप हमारे वीडियो में देख पा रहे हैं, और मैं आपको दिखाने की भी कोशिश करूंगा कि हमारी ट्रे में पौधे कितने स्वस्थ और कितने अच्छे ये लगे हुए हैं, जो कि हम पाले से और अधिक ठंडे से बचा करके ये पौधे हमारे जीवित हैं। साथियों, आप खुले खेत में पौध को तैयार नहीं कर सकते हैं, इस कारण से हमारी फसल जो है ये फरवरी के प्रथम सप्ताह में जमाव इनका हो गया था। साथियों, इस तरीके से हमारी फसल एक महीने पहले तैयार हो जाती है। साथियों, आप जो मार्च में फसल की बुआई करते हैं उसकी तोड़ाई अप्रैल के लास्ट वीक में प्रारंभ होती है और जो हम ये पौध लगा रहे हैं ये हमारी मार्च के लास्ट में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग चालू हो जाती है, जिससे हम एक महीने पहले फसल से अच्छे रेट हमको मिल जाते हैं। साथियों, इस तरीके से ये खेती हमारी लाभदायक है। अब साथियों, हम बात कर लेते हैं इसकी दूरी और डिस्टेंस कितना रखना चाहिए पौधे से पौधे का और लाइन से लाइन का। साथियों, आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये हम पौधे से पौधे की दूरी लगभग एक फीट है और लाइन से लाइन की दूरी लगभग ढाई फीट है। साथियों, ये गर्मियों की फ़सल है तो इसलिए इनका घनत्व तो हम अधिक करते हैं, जिससे फ्रूट हमारा जो है, फ़सल जो है, वो अधिक आए और हमें अधिक लाभ मिले, क्योंकि गर्मियों के पौधे जो हैं, ये अधिक ग्रोथ नहीं करते हैं। साथियों, इसीलिए हमने पौधों का घनत्व बढ़ा दिया है। साथियों, अगर हम बात करें कौन सी विधि से पौध की रोपाई करें, साथियों, ये विधि नाली विधि है, जो कि लगभग तीन इंच गहरी और लगभग पाँच इंच चौड़ी हमने एक कुदाल के माध्यम से नाली का आकार दिया है और इसमें पौधा लगा दिया है। साथियों, गर्मियों में हमारे पौधे को बहुत आवश्यकता पानी की रहती है, इसलिए हम नाली विधि में लगाए हैं और हमारे यहाँ की जो मिट्टी है वो पानी रोक नहीं पाती है, इसलिए हमने नाली विधि में लगाया है। साथियों, अगर आपके यहाँ जल भराव होता है, उस दशा में आप अपने पौधे को बेड पे लगाने की कोशिश करें। साथियों, पौध लगाने के समय आपको विशेष बात की ध्यान देना है कि आपको जैविक देसी खाद अवश्य देनी है। बेल वर्गीय फसलों में देसी खाद का बहुत महत्व रहता है, इसलिए हमने पौध रोपाई कर दी है। अब इसमें गोबर की खाद नालियों में डालकर पानी लगा देंगे। साथियों, आपको पाँच से छः दिन के अंतराल पे सिंचाई करते रहना है, क्योंकि खीरे में पानी का अधिक महत्व होता है। साथियों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। यदि चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।